हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका NILESH CLASSES YouTube channel में। तो गाइज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लास टेंथ और ट्वेल्थ वालों के लिए हिंदी के कुछ प्रमुख रचनाएं। जी हाँ गाइज, आ, ये आपके पद्य विधा से सभी रचनाएं हैं। आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो, मैंने दो पार्ट दो पार्ट इसका बनाया, एक तरफ रचना एक तरफ रचयिता। तो चलिए आपका टाइम वेस्ट न करते हुए मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। लेकिन उससे पहले कहूँगा कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो गाइज हम लोग की जो फर्स्ट रचना है आप लोग देख सकते हो रामचंद्रिका। ओके, देखिए रामचंद्रिका, रसिक प्रिया, कवि प्रिया, ये तीनों रचनाएं केशवदास की हैं। आप लोग याद रखिएगा, तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो चलिए अगली रचना देखते हैं हम लोग। अगली रचना है कश्मीर सुषमा और प्रिय प्रवास। ठीक है, तो कश्मीर सुषमा के लेखक श्रीधर पाठक हैं, आप लोग याद रखिएगा। कश्मीर सुषमा के लेखक श्रीधर पाठक है, सॉरी लेखक नहीं रचयिता। ठीक है, क्योंकि ये देखिए पद्य विधा की रचना है। ठीक है, तो आप लोग याद रखिएगा। और प्रिय प्रवास इसके आ, इसको किसने आ, लिखा है? ठीक है, तो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने। ठीक है, तो देखिए ये सब की सभी की सभी पद्य विधा की रचनाएं हैं। ओके, चलिए आगे चलते हैं। अगला है हम लोग का आ, पांचवा, आप लोग देख सकते हो आकाश गंगा और उत्तरायण। तो इसको किसने रचा है? ठीक है, तो इसको लिखा है राम कुमार वर्मा ने। ठीक है, आकाश गंगा प्लस उत्तरायण, ये दो रचनाएं हैं और इन दोनों को लिखा है राम कुमार वर्मा ने, आप लोग याद रखिएगा। और अगला है आंसू प्लस झरना और करुणालय, ये तीनों रचनाएं हैं किनकी? मैं आपको बताना चाहूँगा कि आंसू, झरना, करुणालय जयशंकर प्रसाद की रचनाएं हैं तीनों। आपने आंसू सुना होगा लेकिन झरना और करुणालय नहीं सुना होगा। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये तीनों रचनाएं हैं जयशंकर प्रसाद जी की पद्य विधा की रचना है, आप लोग याद रखिएगा। ओके, तो चलिए अगला देख लेते हैं। अगला है हम लोग का सातवां, आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो अनामिका। अनामिका के सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं रचयिता। ठीक है, और तुलसीदास, देखिए तुलसीदास यहाँ जो तुलसीदास का है उनको नहीं मैं बोल रहा हूँ जिन्होंने रामचरितमानस की रचना की। देखिए तुलसीदास ये एक रचना है जिन्हें जिसको किसने लिखा है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने। ठीक है, लिखा है तुलसीदास, ये रचना है एक प्रकार की। ठीक है, तो तुलसीदास किसने लिखा है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, आप लोग याद रखिएगा। ओके, अगला है नौवा, नौवीं जो रचना है रेणुका। ठीक है, रेणुका प्लस हुंकार प्लस उर्वशी, इन तीनों के रचयिता जो हैं रामधारी सिंह दिनकर हैं। कौन है? रेणुका, हुंकार, उर्वशी, तीनों के रचयिता रामधारी सिंह दिनकर है, आप लोग याद रखिएगा, काफ़ी तीनों इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और उसी प्रकार परशुराम की प्रतीक्षा, इसके भी रचयिता रामधारी सिंह दिनकर है। तो ये चारों हो गए, रेणुका हुंकार, उर्वशी, परशुराम की परीक्षा, चारों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है। रामधारी सिंह दिनकर ने, ठीक है, इनकी रचना की है, तो आप लोग याद रखिएगा। ओके, तो चलिए अगली रचना की तरफ चलते हैं। अगली रचना है दस नंबर, आप लोग देख सकते हो मधुशाला, ठीक है। तो मधुशाला के रचयिता हैं हरिवंश राय बच्चन, आप लोग याद रखिएगा, शायद आपको याद भी होगा मधुशाला के हरिवंश राय बच्चन और कनुप्रिया प्लस ठंडा लोहा, इन दोनों के धर्मवीर भारती हैं, आप लोग याद रखिएगा। कनुप्रिया और ठंडा लोहा के जो रचयिता हैं वो है आ, कौन, धर्मवीर भारती। ओके, चलिए अगला जो है बारह नंबर है, ठीक है, ग्रंथि प्लस चिदम्बरा, ठीक है, आप लोग याद रखिए ग्रंथि और चिदम्बरा, इन दोनों के जो रचयिता हैं है वो है सुमित्रानंदन पंत जी, ठीक है, आप लोग याद रखिएगा सुमित्रानंदन पंत ग्रंथि और चिदम्बरा के रचयिता हैं, ठीक है। तो चलिए अगला है तेरह नंबर नीरजा, दीपशिखा और रश्मि, इन तीनों के रचयिता महादेवी वर्मा जी हैं, आप लोग याद रखिएगा महादेवी वर्मा जी, ठीक है। तो ये नीरजा, दीपशिखा, रश्मि काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं, आप लोग याद रखिएगा एकदम बिल्कुल ही सभी की सभी रचनाएं मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने देखिए छांट छांट कर अच्छे से एक एक कर कर लिखा हुआ है। ओके, तो नीरजा, दीपशिखा, रश्मि आपको क्लियर हो गया। अगला है चौदह नंबर, ठीक है, पथिक प्लस मिलन, इन दोनों के लेखक राम नरेश त्रिपाठी हैं। पथिक प्लस मिलन, ठीक है, यानी पथिक और मिलन ये दोनों अलग अलग रचनाएं हैं, ठीक है, पथिक और मिलन इन दोनों की रचनाएं, ठीक है, इन दोनों रचनाओं के लेखक राम नरेश त्रिपाठी जी हैं, आप लोग याद रखिएगा। ओके, अगली है पंद्रह नंबर मुकुल प्लस त्रिधारा, इन दोनों को लिखा है, ठीक है, सुभद्रा कुमारी चौहान ने। ओके, मुकुल प्लस त्रिधारा यानी मुकुल और त्रिधारा के जो रचयिता हैं वो है सुभद्रा कुमारी चौहान जी, तो आप लोग याद रखिएगा। और पथिक मिलन के राम नरेश त्रिपाठी। और अगली जो रचना है आप लोग देख सकते हो हिम किरीटिनी और हिम तरंगिणी, इन दोनों के, ठीक है, जो रचयिता है वो है, मैं आपको बता दूं कि माखनलाल चतुर्वेदी, आप लोग याद रखिएगा। हिम किरीटिनी और हिम तरंगिणी के जो रचयिता हैं वो है माखनलाल चतुर्वेदी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो I hope आपको ये सभी रचनाएं क्लियर हो गई होंगी। यही मैंने कुछ रचनाएं ली थी जो पद्य विधा से है और काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, तो आप सबको क्लियर कर लीजिएगा। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर अच्छी लगी तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। तो थैंक यू.